Hello दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel journey to success में। दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में basics of world map को डिस्कस करने जा रहे हैं, यानी कि विश्व मानचित्र के बेसिक को डिस्कस करेंगे। और विश्व मानचित्र इस वीडियो में हम लोग बहुत ही आसानी से समझेंगे उसके बेसिक कॉन्सेप्ट्स के साथ, बेसिक टर्म्स के साथ, जैसे कि कॉन्टिनेंट्स, ओशियंस, बे, गल्फ, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, कैसे क्या चीज़ें, सारी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में समझेंगे। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट ज़रूर करूंगा कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि गाइस वीडियो बनाने में बहुत ही मेहनत की है मैंने। सो अब हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो आपके सामने दिख रहा है ये आपके वर्ल्ड का मैप है, यानी कि विश्व का मानचित्र है। जैसा कि मैंने बोला था कि हम लोग कुछ इसमें बेसिक टर्म्स को डिस्कस करेंगे, तो वो बेसिक टर्म्स क्या हैं हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला टर्म जो है आपका कॉन्टिनेंट, यानी कि महाद्वीप क्या होता है। तो कॉन्टिनेंट स्थल का वह बड़ा हिस्सा, यानी कि लैंड, ऐसा लैंड का पार्ट जो किसी अन्य स्थलखंड से या किसी अन्य लैंड मास से, किसी जलराशि से अलग होता है, यानी कि वाटर बॉडी से अलग होता है। जैसे अगर हम बात करें, ये हमारा एशिया है, क्या है, एशिया है, ये यूरोप है, ये आपका अफ्रीका है। तो अगर हम बात करें कि एशिया का और आपका ये जो यूरोप है, ये दोनों कैसे अलग होते हैं, तो इनके बीच में एक होता है यूराल माउंटेन। क्या होता है? यूराल माउंटेन, ये उससे अलग होते हैं, ठीक है। तो जो यूराल माउंटेन है क्या है, वो एक तरीके का स्थलखंड ही कहलाएगा। तो क्या है, ये दोनों जो आपके स्थलखंड हैं, ये और ये, ये दोनों क्या हुए, एक अन्य स्थलखंड से अलग हो गए। अगर हम बात करें किसी जलराशि से कैसे अलग होते हैं, अब जैसे बात करें ये यूरोप और एशिया है आपका, ये अफ्रीका है, तो ये क्या है, एक जलराशि से अलग होता है, तो इसे क्या बोलेंगे हम लोग, कॉन्टिनेंट बोलेंगे। अब बात आती है आइलैंड, यानी कि द्वीप क्या होता है। ये तो महाद्वीप की बातें हुई, अब द्वीप क्या होता है। तो द्वीप क्या होता है, वह स्थलखंड, यानी कि ऐसा लैंड एरिया जो चारों तरफ से, यानी कि ऑल अराउंड क्या हो, सराउंडेड हो, किससे, वाटर से सराउंडेड हो। किससे सराउंडेड है, वाटर से। जैसे अगर हम बात करें इसकी, ये क्या है आपका आइलैंड है। कौन सा आइलैंड है ये, ग्रीन है। कौन सा आइलैंड है आपका, ग्रीनलैंड है। कौन सा है, ग्रीनलैंड है। तो ये क्या है, चारों तरफ से वाटर से घिरा हुआ है, तो इसे हम लोगों ने आइलैंड बोल दिया, यानी कि द्वीप बोल दिया। अब आपका नेक्स्ट है, नेक्स्ट है पेनिनसुला, यानी कि प्रायद्वीप किसे बोलते हैं। तो पेनिनसुला क्या होता है कि स्थल का वह हिस्सा, यानी कि लैंड का वह पार्ट जो तीन तरफ से जल से घिरा रहता है। किसे, तीन तरफ से जल से घिरा रहता है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, पेनिनसुला। जैसे अगर हम बात करें इंडियन पेनिनसुला की, क्या बात करें अगर हम इंडियन पेनिनसुला की, तो होता क्या है, ये गुजरात से पश्चिम बंगाल तक के रीजन को हम लोग क्या, रीजन क्या आता है, किसमें आता है, इंडियन पेनिनसुला रीजन कहा जाता है। क्यों कहा जाता है, मैंने अभी बात की कि जो तीन तरफ से जल से घिरा है। जैसे ये आपका कौन सा हो गया, यहाँ पे अरेबियन सी होता है, यहाँ पे आपका बे ऑफ बंगाल, और नीचे क्या होता है, इंडियन ओशन। तो तीन तरफ से ये जल से घिरा हो गया, तो ये क्या कहलाएगा, पेनिनसुला, यानी कि प्रायद्वीप कहलाएगा। उसके बाद आपका आता है सब कॉन्टिनेंट, यानी कि उपमहाद्वीप क्या होता है।
तो सब कॉन्टिनेंट क्या होता है, जो आपका कॉन्टिनेंट यानी कि महाद्वीप है उसी का एक पार्ट होता है, लेकिन किसी अपने ज्योग्राफिकल स्ट्रक्चर यानी कि भौगोलिक संरचना के द्वारा उससे अलग होता है। जैसे अगर हम बात करें ये एशिया की, किसकी बात करें अगर हम एशिया की अगर हम बात करें तो जो हमारा इंडिया है, अगर हम बात करें किस कॉन्टिनेंट का हिस्सा है तो वो हमारा एशिया का है, लेकिन सब कॉन्टिनेंट कहलाता है। India is a subcontinent of Asia. क्यों? क्योंकि वो उसी का हिस्सा है और अपने ज्योग्राफिकल स्ट्रक्चर के द्वारा जो है वो किससे अलग होता है, एशिया से अलग होता है। तो इसलिए उसे क्या कहेंगे हम लोग, उसे हम लोग बोलेंगे सब कॉन्टिनेंट। ठीक, अब हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं कि ओशियंस और सी यानी कि महासागर और सागर में क्या अंतर होता है। तो ओशियन किसे हम लोग बोलते हैं, तो ओशियन एक ह्यूज वाटर बॉडी यानी कि एक विशाल जल राशि होती है। जैसे अगर हम बात करें इस डायग्राम में देखें तो यह आपका क्या है, साउथ पैसिफिक ओशन यानी कि दक्षिणी प्रशांत महासागर, यह नॉर्थ पैसिफिक ओशन, यह आपका अटलांटिक ओशन है, ठीक, और यह आपका इंडियन ओशन है। क्या है, इंडियन ओशन है, यह आपका साउदर्न है। ठीक, अगर हम बात करें कि सागर क्या होता है यानी कि सी क्या होता है, तो सी क्या होता है जनरली अगर हम बात करें तो महासागर का ही एक पार्ट होता है। क्या होता है, महासागर का एक हिस्सा होता है। लेकिन डिफरेंस क्या है कि ये जो सागर होता है ये किसी भी तटीय रेखा से सटा हुआ होता है, यानी कि किसी कंट्री के तटीय रेखा से, किसी कॉन्टिनेंट के तटीय रेखा से सटा हुआ होता है। जैसे अगर हम बात करें यहाँ, तो ये जो पूरा एरिया है आपका, ये ये जो पूरा एरिया है ये आपका है इंडियन कॉन्टिनेंट, क्या है, अरे सॉरी इंडियन ओशन है यानी कि हिंद महासागर है। लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पे तो यहाँ ये आपका क्या कहलाता है, अरब सागर यानी कि अरेबियन सी। तो ये पूरा क्या हो गया, महासागर, और महासागर का पार्ट क्या हो गया, अरब सागर यानी कि अरेबियन सी। जैसे कि अगर हम बात करें, क्यों कहा गया, क्योंकि ये एक स्थलखंड से यानी कि तटीय रेखा से सटा हुआ है और महासागर का पार्ट है। ठीक, अब हम लोग बात करेंगे बे यानी कि गल्फ, बे और गल्फ यानी कि दोनों का हिंदी मीनिंग खाड़ी होता है, लेकिन दोनों में डिफरेंस क्या है, क्यों गल्फ किसी को बोला जाता है, किसी को बे बोला जाता है, तो ये देखेंगे। तो बे क्या होता है, गल्फ क्या होता है, जमीन से घिरी हुई एक बड़ी जलराशि होती है, लेकिन उसमें जो प्रवेश द्वार होता है वो सकरा होता है, यानी कि जो उसका पासेज होता है वो नैरो होता है। जैसे बात करें गल्फ ऑफ मैक्सिको की, जो कि यूनाइटेड स्टेट और मैक्सिको से तटीय रेखा से सटा हुआ है, कोस्टल लाइन से, लेकिन क्या है जो इसका प्रवेश द्वार है वो क्या है, सक्रिय होता है, सॉरी सकरा होता है, यानी कि पतला होता है, नैरो होता है। अगर हम इसी के अपोजिट में हम बात करें बे की, यानी उसका मतलब हिंदी मीनिंग भी खाड़ी होता है, तो वो क्या होता है, गल्फ की तुलना में कम जमीन से घिरा हुआ होता है। इसका कहने का सेंस क्या है, वही बड़ी जलराशि होती है, लेकिन क्या होता है वो कम जमीन से घिरा होता है, यानी जो उसका पैसेज है वो नैरो ना होकर के चौड़ा होता है, वाइड हो सकता है। जैसे फिगर आप बे ऑफ बंगाल में देखिए, दोनों को समझ जाइए। ये जो है तटीय रेखा से तो ये भी घिरा हुआ है, लेकिन इसका जो पैसेज है वो गल्फ के अकॉर्डिंग चौड़ा है।
अब हम लोग बात करने वाले हैं स्ट्रेट और चैनल में क्या डिफरेंस होता है, स्ट्रेट क्या होती है और चैनल क्या होती है। तो स्ट्रेट क्या है, एक नैरो पैसेज होती है। क्या होती है, जो दो वाटर बॉडीज को कनेक्ट करती है, दो वाटर बॉडीज को कनेक्ट करती है, जोड़ती है। जैसे अगर हम बात करें इस फिगर में तो ये क्या है आपका अटलांटिक ओशन है और ये क्या है आपका मेडिटेरियन सी, यानी कि अटलांटिक महासागर और भूमध्य सागर। इन दोनों को इन दोनों को जो है जोड़ कौन रहा है, ये नैरो पैसेज है। क्या है, नैरो पैसेज है इन दोनों के बीच का। दो बड़ी जलराशि है ये दोनों, इन दोनों के बीच का ये क्या हो गया, जोड़ने वाला एक संकीर्ण मार्ग यानी कि नैरो पैसेज है। तो ये क्या कहलाएगा, स्ट्रेट कहलाएगा। तो इसे क्या बोला जाता है, Strait of Gibraltar. Same as English Channel की हम बात करेंगे, यानी कि चैनल की बात करेंगे तो चैनल क्या होता है, वो भी सेम वर्क क्या करता है, दो वाटर बॉडीज को यानी कि दो सागरों को जोड़ता है। क्या करता है, दो सागरों को यानी कि दो वाटर बॉडीज को जोड़ता है, लेकिन जो उसका पैसेज होता है वो नैरो ना होकर के वाइड होता है। जैसे हम देखें इस डायग्राम में तो इधर क्या है, अटलांटिक ओशन, अटलांटिक महासागर, इधर नॉर्थ सी है। तो इन दोनों को जोड़ रहा है, लेकिन जो इसका पैसेज है वो पतला ना होकर के संकीर्ण यानी कि नैरो ना होकर के वाइड है यानी कि चौड़ा है। अब हम बात करेंगे जैसे कि दिख रहा है ये आपको आपका अर्थ है। क्या है आपका अर्थ? कहा जाता है कि इसका वन बाई थ्री पार्ट जो है वो लैंड से कवर है और जो टू बाई थ्री पार्ट है इसका वाटर से कवर है। तो जो वन बाई थ्री पार्ट है आपका लैंड, उसी पे आपके कॉन्टिनेंट्स हैं को डिस्कस करेंगे हम लोग, और जो टू बाई थ्री पार्ट यानी कि वाटर है वो सारे क्या है आपके ओशियंस हैं, महासागर हैं, उनको देखेंगे। तो अब हम लोग देखेंगे कि कितने कॉन्टिनेंट हैं और कितने ओशियंस हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कितने कॉन्टिनेंट हैं यानी कि कितने महाद्वीप हैं। तो यहाँ पर सेवन कॉन्टिनेंट हैं, अर्थ पर सेवन कॉन्टिनेंट है। कौन कौन से हैं? Asia, Africa, North America, South America, Europe, Antarctica, Australia जिसे हिंदी में ओशिनिया भी कहा जाता है। उसके बाद फाइव ओशियंस यानी कि पांच महासागर हैं। कौन कौन से हैं? पैसिफिक ओशन प्रशांत महासागर, अटलांटिक ओशन अटलांटिक महासागर, इंडियन ओशन हिंद महासागर, साउदर्न ओशन साउदर्न महासागर और आर्कटिक ओशन यानी कि आर्कटिक महासागर। अब हम लोग क्या करेंगे, इन सभी को जो है एक एक करके सारे जो भी कॉन्टिनेंट्स हैं आपके, ओशियंस हैं, उन सभी को मैप में देखेंगे और अच्छे से समझेंगे। और ये भी देखेंगे कि पॉपुलेशन वाइज अगर देखा जाए तो कौन सा बड़ा है, आपकी कौन सी कॉन्टिनेंट बड़ी है, एरिया वाइज कौन सी कॉन्टिनेंट बड़ी है, वॉल्यूम वाइज कौन सा ओशियन बड़ा है, सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जो आपको ये मैप दिख रहा है, ये मैप आपको वर्ल्ड का मैप है, लेकिन किस तरीके से होता है ये भी आप लोग जान लीजिए। ये जो है आपका, ये क्या है, अर्थ है। क्या है? अर्थ है। इसको अगर अर्थ जो होता है क्या होता है, स्फेरिकल शेप का होता है। तो जो मैप है अगर आप इसको वहाँ यहाँ से ऐसे काट दीजिए, यहाँ से आ, और ये चला जाएगा सर्कल के उस पार्ट में। ये जो है आपका सर्कल फाड़ करके खोला हुआ, सर्कल को ऐसे खोल दीजिए तो ये जो मैप है आपका वही आपको दिख रहा है, ठीक है।
तो अब हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं कि कौन सा एरिया कौन सा कॉन्टिनेंट कहलाता है। ठीक है, सबसे पहला जो है आपका वो है एशिया। कौन सा है? ये है। उसके बाद यूरोप है आपका। यहाँ से एशिया और यूरोप का डिवीजन कहाँ से होता है? मैंने अभी बताया था शुरुआत में कि यहाँ से होता है और किस के होता है, तो इसमें यूराल माउंटेन इन दोनों का डिवीजन करता है। कौन करता है? Ural mountain. जो थर्ड है आपका वो है अफ्रीका, फोर्थ है नॉर्थ अमेरिका, फिफ्थ है साउदर्न अमेरिका, सिक्स है आपका अंटार्कटिका और जो सेवन्थ है आपका वो है ऑस्ट्रेलिया। मैंने जैसा कि पहले बात किया था कि आपके सात महाद्वीप हैं यानी कि सेवन कॉन्टिनेंट है, तो आपने सातों को मैप में देख लिया। अब हम बात करेंगे कि कि कौन सी आपकी जो महाद्वीप है, कॉन्टिनेंट है, वो एरिया के द्वारा बड़ा है, यानी कि लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट बाय एरिया। सबसे नंबर वन पे जो आता है यानी कि सबसे बड़ा एरिया का जो है वह है आपका एशिया। क्या है? एशिया। सेकंड नंबर पे जो आपका आता है एरिया के अकॉर्डिंग वह है आपका अफ्रीका। क्या है? अफ्रीका। थर्ड नंबर पे जो आपका आता है वो है नॉर्थ अमेरिका। फोर्थ नंबर पे जो आपका आता है वह है साउथ अमेरिका और फिफ्थ नंबर पे जो आपका आता है वो है अंटार्कटिका। सिक्स नंबर पे जो आपका आता है वो है Europe and last the seventh which is Australia. In Hindi it is called Oceania. क्या बोलते हैं इसे? ओशिनिया। मैंने यहाँ पे नेमिंग इसलिए नहीं लिखा कि वहाँ आगे आपने देखा होगा तो आपके दिमाग में वो चीज़ें आई होंगी, तो और मैं फिर बोलूँगा भी कि फर्स्ट पे क्या है, सेकंड पे क्या है, तो एक बार फिर से वो आपको रिवाइज हो जाएंगी। ठीक है, तो फर्स्ट नंबर पे क्या हो गया? इस आपका एशिया, सेकंड पे अफ्रीका, थर्ड पे नॉर्थ अमेरिका, फोर्थ पे साउथ अमेरिका, फिफ्थ पे अंटार्कटिका, सिक्स पे आपका हो गया, सिक्स पे क्या हो गया आपका, सिक्स पे आपका यूरोप और सेवन पे ऑस्ट्रेलिया। अब हम लोग कॉन्टिनेंट्स को ही पढ़ेंगे लेकिन पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग कि लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट यानी कि बड़े महाद्वीप जो कि पॉपुलेशन यानी कि जनसंख्या के अकॉर्डिंग कौन है। तो सबसे पहला जो आपका आता है वो है एशिया। क्या है? एशिया, जो कि आपका अगर हम बात करें एरिया के अकॉर्डिंग भी नंबर वन पे है और पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग भी नंबर वन पे है। दूसरे नंबर पे आपका अफ्रीका, सेम एच, ये भी एरिया के अकॉर्डिंग नंबर टू और पॉपुलेशन के according number two. Third number पे जो आपका आता है यूरोप, लेकिन अगर हम एरिया की बात करें तो थर्ड नंबर पे आपका क्या आता है, थर्ड नंबर के आपका नॉर्थ अमेरिका आता है। फोर्थ नंबर पे अगर हम बात करें तो आपका नॉर्थ अमेरिका आता है, लेकिन अगर फोर्थ नंबर से हम इसमें बात करें, किसमें बात करें, एरिया के अकॉर्डिंग, तो आपका साउथ अमेरिका आता है। फिफ्थ नंबर पे अगर हम बात करें तो आपका हो गया, इसमें क्या हो गया, पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग फिफ्थ नंबर पे, तो पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग फिफ्थ नंबर पे आपका हो गया साउथ अमेरिका, और उसमें क्या होता था, एरिया के अकॉर्डिंग अंटार्कटिका होता था। सिक्स नंबर पे अगर हम बात करें तो आपका होता है ऑस्ट्रेलिया। क्या होता है? ऑस्ट्रेलिया। उसमें सिक्स नंबर पे क्या होता था, यूरोप। सेवेंथ नंबर यानी कि लास्ट जो है पॉपुलेशन, सबसे कम पॉपुलेशन कहाँ पे है, तो अंटार्कटिका, और उसमें क्या होता था, यूरोप सबसे कम एरिया का है।
फिर से एक बार देखते हैं पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग, सबसे कम पॉपुले सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन एशिया, उसके बाद उससे थोड़ा सा कम आपका हो जाएगा अफ्रीका, उससे थोड़ा कम आपका यूरोप, उससे थोड़ा कम आपका फोर्थ नंबर पे हो गया नॉर्थ अमेरिका, फिफ्थ नंबर पे साउथ अमेरिका और सिक्स्थ नंबर पे ऑस्ट्रेलिया और सेवन्थ नंबर पे अंटार्कटिका। अब हम लोग ओशियंस को देखेंगे, यानी कि ओशियंस का लोकेशन यानी कि महासागर का लोकेशन इन मैप यानी कि मानचित्र में, वर्ल्ड वर्ल्ड मैप यानी कि विश्व मानचित्र में देखेंगे। इधर साइड और इधर साइड दोनों साइड आपका पैसिफिक ओशन है। जैसा कि मैंने कहा कि ये जो है सर्कल से कटे हुए हैं, यानी कि सर्कल को खोल दिया गया है एक तरीके से, तो ये मैप क्या है, सर्कुलर होता है। तो दोनों साइड आपका पैसिफिक ओशन हो गया। क्या हो गया? पैसिफिक ओशन हो गया। बीच में आपका ये जो एरिया है, ये पूरा ये पूरा एरिया है आपका, ये अटलांटिक ओशन कहलाता है। क्या कहलाता है? Atlantic ocean. उसके बाद जो आपका ऊपर का एरिया है यहाँ पे यहाँ पे आर्कटिक ओशन होता है, और जो लास्ट है यानी कि फोर्थ है आपका, वो है आपका इंडियन ओशन। क्या है? इंडियन ओशन यानी कि हिंद महासागर। ये पूरा एरिया क्या है? हिंद महासागर का है। और फिर है लास्ट, वो है साउदर्न ओशन, यानी कि जो नीचे का पोर्शन है उसे क्या बोलते हैं हम लोग? साउदर्न ओशन बोलते हैं, यानी कि साउदर्न महासागर, दक्षिणी महासागर बोलते हैं उसे। क्या बोला जाता है? दक्षिणी महासागर। मैंने बात किया था कि पांच महासागर हैं, पांचों को मैंने मैप में लोकेशन में दिखा दिया। अब हम लोग देखेंगे कि वॉल्यूम वाइज, कि मतलब जिस किसका वॉल्यूम ज़्यादा है किसका कम है। टॉप फाइव मतलब पाँच है, तो टॉप मतलब सबसे ज़्यादा वॉल्यूम किसका है, इस तरीके से लार्जेस्ट से लेकर के बिलो तक हम आएंगे धीरे धीरे करके। तो सबसे ज़्यादा वॉल्यूम वाला कौन सा है आपका? Pacific ocean. कौन है आपका? पैसिफिक ओशन यानी कि प्रशांत महासागर। क्या है? प्रशांत महासागर। सेकंड नंबर पे जो आपका आता है वो है अटलांटिक ओशन। क्या है? Atlantic ocean. Third number पे इंडियन ओशन, फोर्थ नंबर पे साउदर्न ओशन और फाइव नंबर पे आर्कटिक ओशन। सारी चीज़ फिर से एक बार, फर्स्ट नंबर पे इंडियन ओशन अरे पैसिफिक ओशन यानी कि प्रशांत महासागर, सेकंड नंबर पे अटलांटिक ओशन, थर्ड नंबर पे इंडियन ओशन यानी कि हिंद महासागर, फोर्थ नंबर पे साउदर्न ओशन यानी कि दक्षिणी महासागर, फिफ्थ नंबर पे आर्कटिक ओशन यानी कि आर्कटिक महासागर। अब हम लोग बात करने जा रहे हैं कि दुनिया में यानी कि वर्ल्ड में टॉप टेन कंट्रीज यानी कि टॉप टेन लार्जेस्ट कंट्रीज कौन कौन सी हैं। सबसे पहला जो आपका आता है, जो सबसे बड़ी कंट्रीज है, कहाँ की है? सबसे बड़ी कंट्री जो है पूरे वर्ल्ड की, वह है आपकी रसिया। क्या है? आपकी रशिया। सबसे बड़ी कंट्री कौन सी है आपकी? रसिया। सेकंड नंबर पे जो बड़ी कंट्री है आपकी वो है कनाडा। मैंने टॉप टेन लार्जेस्ट कंट्रीज को याद करने के लिए ट्रिक भी बना रखा है, trick to learn top ten largest countries. मैंने फाइव मिनट स्पेशल सेशन के प्लेलिस्ट में इसको डाल रखा है। मैं आई बटन पर भी ऐड कर दूंगा, आप सजेशन में देख भी सकते हैं इसे, ठीक है। तो वहाँ पे मैं बता रहा हूँ आप लोगों को, ठीक है। थर्ड नंबर पे जो आपका आता है वो चाइना, लेकिन कुछ लोग बताते हैं यूनाइटेड स्टेट्स, ठीक है। थर्ड नंबर पे यानी आपका हो गया चाइना। कौन सा हो गया आपका? थर्ड नंबर पे चाइना। फोर्थ नंबर पे जो है आपका, यानी कि एरिया की अगर अभी हम बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं? एरिया वाइज, कि सबसे ज़्यादा एरिया रशिया का है, सबसे बड़ी कंट्री पूरे वर्ल्ड में। सेकंड नंबर पे कनाडा, सबसे बड़ी second number country. Third number पे आपका चाइना, फोर्थ नंबर पे यूनाइटेड स्टेट यानी कि यू एस ए। फिफ्थ नंबर पे आपका कौन सा हो गया? तो फिफ्थ नंबर पे आपका हो गया, देखिए यहाँ पे आपका हो गया हाँ, फिफ्थ नंबर पे आपका होता है ब्राजील। क्या है आपका? ब्राजील। क्या है आपका? ब्राजील। देखिए फर्स्ट नंबर पे रशिया, सेकंड नंबर पे कनाडा, थर्ड नंबर पे चाइना, फोर्थ नंबर पे यूनाइटेड स्टेट यानी कि अमेरिका, और फिफ्थ नंबर पे आपका ब्राजील। सिक्स नंबर पे आपका क्या होता है? सिक्स नंबर पे आपका होता है ऑस्ट्रेलिया। क्या है आपका? ऑस्ट्रेलिया। सिक्स नंबर पे क्या है? ऑस्ट्रेलिया। सेवेंथ नंबर पे आपका इंडिया होता है। क्या होता है? इंडिया। एट्थ नंबर पे आपका होता है अर्जेंटीना। अब आपने अपने भारत की रैंकिंग जान ली ना कि आपका भारत विश्व में सातवें नंबर पर है। किसमें? बाई एरिया। एरिया के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो कितना बड़ा है? सातवें नंबर पर उसकी रैंकिंग आती है। आठवें नंबर पे आपका अर्जेंटीना, ठीक है। उसके बाद नौवें नंबर पे आपका है कजाकिस्तान। क्या है आपका? कजाकिस्तान। नौवें नंबर पे क्या है आपका? कजाकिस्तान। और दसवें नंबर पे जो कि लास्ट है वो आपका आता है सूडान। आपको यहीं पे ही दिखेगा, ठीक है, सूडान, ठीक है। दसवें नंबर पे कौन सा हो गया आपका? सूडान हो गया। एक बार फिर से देखते हैं, फर्स्ट नंबर पे रशिया, सेकंड नंबर पे कनाडा, इसके सामने आएंगे रशिया, इसके सामने आए कनाडा, फिर यहाँ से यहाँ गए आपको क्या मिला? चाइना थर्ड नंबर पे, फिर फोर्थ नंबर पे इसके सामने आए आपको यूनाइटेड स्टेट, फिफ्थ नंबर पे ब्राजील, ठीक है, फिफ्थ नंबर पे आपको क्या मिला? ब्राजील। सिक्स नंबर पे आपको ऑस्ट्रेलिया, इसके सामने गए, फिर सेवन नंबर पे इंडिया, फिर एट्थ नंबर पे आपको क्या मिला? अर्जेंटीना, फिर नाइन्थ नंबर पे आपको क्या मिला? फिर नाइन्थ नंबर पे आपको कजाकिस्तान, फिर टेंथ नंबर पे आपको सूडान मिला। क्या मिला? सूडान। तो यहाँ से आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई। अच्छा, अब ये तो बड़े की बात हो गई कि बड़ा कौन सा है और छोटा कौन सा है, सारी चीज़ें हमने जो है यहाँ पे बात की। अब हम लोग क्या बात करेंगे कि पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग तो पहले बाद में बात करेंगे, पहले हम लोग बात करेंगे कि स्मॉलेस्ट यानी कि छोटी छोटी कंट्रियों के बारे में बात करेंगे। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है कि सबसे छोटी आइलैंड यानी कि दुनिया का सबसे सॉरी दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप, अगर आपसे पूछे दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप यानी कि सबसे बड़ा आइलैंड कौन सा है, दुनिया का सबसे बड़ा आइलैंड आपका कौन सा है, तो वो हो जाएगा आपका ग्रीनलैंड। क्या हो जाएगा? ग्रीनलैंड। दुनिया का यानी कि वर्ल्ड का सबसे बड़ा बिगेस्ट द्वीप यानी कि बिगेस्ट आइलैंड कौन सा है आपका? ग्रीनलैंड है। क्या है? ग्रीनलैंड। अच्छा, ये मैंने कजाकिस्तान यहाँ पे बता रखा था आपको। कजाकिस्तान कितने नंबर पे था? कजाकिस्तान नाइन्थ नंबर पे था। किसमें था? लार्जेस्ट कंट्रीज बाय एरिया में। तो कजाकिस्तान मैंने इसलिए बताया कि पूछता है कि लैंड लॉक्ड कंट्री, क्या पूछता है? दुनिया का सबसे बड़ा लैंड लॉक्ड कंट्री कौन सा है? तो दुनिया का सबसे बड़ा लैंड लॉक्ड कंट्री जो है आपका कजाकिस्तान है। क्या है? ये है आपका लैंड लॉक्ड कंट्री कजाकिस्तान, ठीक। दुनिया का सबसे बड़ा लैंड लॉक्ड कंट्री क्या है आपका? कजाकिस्तान, ठीक। उसके बाद आपका क्या है, कजाकिस्तान के बाद से फिर अगर आपसे पूछता है कि यूरोप सबसे पहले, अब हम लोग एक एक कॉन्टिनेंट की बात करें, किसकी? एक एक कॉन्टिनेंट की। अगर पूछेगा आपसे एशिया का सबसे बड़ा, एशिया का सबसे बड़ा कंट्री, तो एशिया का सबसे बड़ा कंट्री रसिया ही होगा। कौन होगा? रसिया। एशिया का सबसे बड़ा कंट्री कौन होगा? रसिया, क्योंकि रसिया टॉप टेन में हमारा आता था, तो एशिया का सबसे बड़ा कंट्री कौन हो गया? रशिया हो गया। अच्छा, यूरोप की अगर हम बात करें तो यूरोप का भी सबसे बड़ा कंट्री कौन होगा? रशिया, क्योंकि जो यूराल माउंटेन है वो उसको डिवाइड करता है, लेकिन रशिया का कुछ पार्ट इसमें भी आता है। अगर रशिया ऑप्शन में नहीं दिया है तो आपको क्या आएगा? यूरोप का सेकंड लार्जेस्ट कंट्री यूक्रेन आएगा। क्या आएगा? यूक्रेन आएगा। क्या आएगा? यूक्रेन। ठीक है, अगर यूक्रेन भी नहीं दिया मान लीजिए ऑप्शन में, तो जो आपका आएगा वो आएगा फ्रांस। क्या आएगा? फ्रांस आएगा। आपका ऑप्शन में क्या आएगा? फ्रांस आएगा। ठीक है, तो बस इससे ज़्यादा वो घुमाएगा नहीं। यूरोप में यही तीन ऑप्शन पूछे गए हैं, मैंने देखा है पेपर कई सारे। तो यूरोप में या तो रसिया ऑप्शन में आएगा, लार्जेस्ट कंट्री अगर पूछता है तो रसिया, अगर नहीं है तो यूक्रेन देगा, और यूक्रेन नहीं है तो फ्रांस देगा। ठीक, उसके बाद अगर इसकी इस वाले आपकी नॉर्थ अमेरिका की बात करें तो इसमें लार्जेस्ट कंट्री लार्जेस्ट कंट्री आपकी कनाडा हो जाएगी। साउदर्न अमेरिका की बात करें तो लार्जेस्ट कंट्री आपकी ब्राज़ील हो जाएगी। ऑस्ट्रेलिया तो एक कॉन्टिनेंट है ही और खुद कंट्री भी है। अगर उसकी अगर हम बात करें इसमें आपके अफ्रीका में, तो अफ्रीका में अगर पूछे आपसे कि लार्जेस्ट कंट्री कौन सी है, तो अफ्रीका में कुछ लोग अल्जीरिया बताते हैं, लेकिन मैंने सर्च किया कई जगह से, तो इसमें जो मैंने बताया था लास्ट में सूडान, क्या बताया था मैंने? सूडान टॉप टेन कंट्रीज में आता है ना, तो सूडान इसी अफ्रीका का ही एक कंट्री है, एक अफ्रीका कॉन्टिनेंट, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट का ही एक कंट्री है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सूडान। अफ्रीकन का क्या हो जाएगा? सूडान। ठीक, अच्छा, अगर आपसे और क्वेश्चन पूछे, मान लीजिए कि स्मॉलेस्ट कंट्री कौन सी है, सबसे छोटी कंट्री कौन सी है पूरे वर्ल्ड की, अगर हम बात करें पूरे वर्ल्ड की सबसे छोटी कंट्री कौन सी है, तो पूरे वर्ल्ड की सबसे छोटी कंट्री आपकी है वेटिकन सिटी। क्या है? वेटिकन सिटी, जिसका एरिया कितना है, तो जिसका एरिया है आपका पाँच सौ मीटर स्क्वायर। कितना है? पाँच सौ मीटर स्क्वायर, जो कि बहुत कम है, पाँच सौ मीटर स्क्वायर। तो सबसे छोटी कंट्री कौन सी हो गई आपकी? वेटिकन सिटी हो गई। अच्छा, अगर आपसे पूछे सेकंड स्मॉलेस्ट कंट्री कौन सी है, तो सेकंड स्मॉलेस्ट कंट्री आपकी कौन सी है? मोनाको। क्या है? मोनाको। सेकंड स्मॉलेस्ट कंट्री कौन सी है आपकी? मोनाको है। ठीक, क्या है? मोनाको है। और पूछा जाता है कि सबसे कम कोस्टल लाइन, मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखा देता हूं, ये है आपकी वेटिकन सिटी। क्या है? वेटिकन सिटी। ठीक है, क्या है आपकी? वेटिकन सिटी ये है। तो इसका एरिया कितना है? ये जो येलो कलर का दिख रहा है, ये ये पोर्शन आपकी वेटिकन सिटी है। ठीक है, तो वेटिकन सिटी का एरिया कितना है? पाँच सौ मीटर स्क्वायर। सबसे स्मॉलेस्ट कंट्री, सबसे छोटी कंट्री कहां पर? इन the world. ये कौन है? Vatican City, area पाँच सौ मीटर स्क्वायर। अगर पूछता है आपसे सेकंड स्मॉलेस्ट कंट्री कौन सा है, तो सेकंड स्मॉलेस्ट कंट्री आपकी है मोनाको। क्या है? जो यहाँ पे इसके साथ बॉर्डर से इसके सामने है, ठीक है, मोनाको। ठीक है, ये क्या करती है? वर्ल्ड की स्मॉलेस्ट, सबसे मतलब सबसे छोटी कोस्टल लाइन, यानी कि तटीय रेखा वाली कंट्री है। सबसे छोटी तटीय रेखा इसी सॉरी सबसे छोटी कटीय तटीय रेखा इसी की है। ठीक है, और ये क्या है, दुनिया का सबसे छोटा मोनार्क यानी कि राजतंत्र है। जैसे राजतंत्र का मतलब क्या हो गया, जैसे जिसमें राजा राज करते हो, जैसे बाबर, बाबर का हुमायूं, हुमायूं का अकबर, मतलब मोनार्कियल एक तरीके से समझ लीजिए, ठीक है। तो मोनाको क्या है आपका, मोनाको जो है मोनार्कियल है। क्या है, मोनार्कियल, ठीक। हाँ, मोनाको आपका मोनार्कियल है। वेटिकन सिटी सबसे स्मॉलेस्ट कंट्री, सेकंड स्मॉलेस्ट आपकी मोनाको होती है, जो कि क्या और क्या है, और इसके मोनाको से क्या क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं सेकंड स्मॉलेस्ट से, कि दुनिया का सबसे छोटा मोनार्कियल कंट्री तो आपकी मोनाको हो जाएगी। और क्या पूछा जा सकता है कि स्मॉलेस्ट कोस्टल लाइन शेयर कौन करता है, यानी कि सबसे छोटी तटीय रेखा किसके पास है, तो सबसे छोटी तटीय रेखा आपके मोनाको के पास है। अच्छा, थर्ड स्मॉलेस्ट की अगर हम बात करें, जो कि इधर होता है यहाँ पे, ये थर्ड स्मॉलेस्ट कंट्री आपकी कौन सी है, तो थर्ड स्मॉलेस्ट कंट्री आपकी हो गई नौरू। क्या है, नौरू है। कौन सी है, नौरू। अब आप लोग सोचेंगे ये थर्ड स्मॉलेस्ट मैं क्यों बता रहा हूँ, तो थर्ड स्मॉलेस्ट इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि इसे पूछा जाता है कि सबसे छोटी रिपब्लिक कंट्री, रिपब्लिक कंट्री का मतलब क्या है, जहाँ पे चुनाव होता है। जैसे हमारे यहाँ इंडिया क्या है, एक रिपब्लिक कंट्री है, तो यानी कि गणतंत्र देश है। तो सबसे छोटा गणतंत्र देश कौन सा है, तो नारू है, ठीक। तीन क्वेश्चन अलग अलग मैंने छोटे से बनाए, छोटे देश से, कौन से, सॉरी पांच क्वेश्चन बन गए, पांच छह क्वेश्चन। देखिए, सबसे पहला सबसे छोटी कंट्री, सबसे छोटा देश, तो सबसे छोटा देश वेटिकन सिटी, उसका एरिया कितना हो जाएगा, तो उसका एरिया पाँच सौ मीटर स्क्वायर। उसके बाद आपका क्वेश्चन बना कि सेकंड स्मॉलेस्ट कंट्री यानी कि दूसरी सबसे छोटी कंट्री, तो आपका मोनाको हो गया। मोनाको से और क्या क्वेश्चन बना कि सबसे छोटी तटीय रेखा किसकी है, किस देश की है, तो मोनाको की है। सबसे छोटी मोनार्कियल कंट्री यानी कि राजतंत्र वाला देश कौन सा है, तो वो है आपका मोनाको। फिर आपका हमने बात किया नॉरो नौ, नौरू जो कि थर्ड स्मॉलेस्ट कंट्री है, यानी कि सबसे छोटी तीसरे नंबर पे देश आता है, ठीक है। उससे और क्या क्वेश्चन बना, उससे ये क्वेश्चन बना कि सबसे छोटी रिपब्लिक कंट्री यानी कि गणतंत्र देश सबसे छोटा कौन सा है, तो नौरू है, ठीक। इसके बाद हम लोग बात करेंगे पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग, हमने ये बात कर ली, अरे सॉरी एरिया के अकॉर्डिंग। अब हम लोग जो है पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग बात करेंगे कौन सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन रखता है, कौन सी कंट्री सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन, क्योंकि हम लोग जैसा कि कॉन्टिनेंट्स के बारे में भी बात कर चुके हैं, सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन किस कॉन्टिनेंट्स का होता है, एशिया का, फिर आपका अफ्रीका का। उसी तरीके से अब हम लोग कंट्री की बात करेंगे। सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन वाला कंट्री जो है आपका वो है चाइना। आपका कौन है, आपके पड़ोसी हैं चाइना। सेकंड नंबर पे जो है वो इंडिया है। कौन है, इंडिया सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन रखता है, वो है भारत। अच्छा, भारत किस नंबर पे था उसमें, तो उसमें सातवें नंबर पे थे, यानी एरिया के अकॉर्डिंग भारत सातवें नंबर पे आता है, लेकिन पॉपुलेशन यानी कि जनसंख्या के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो भारत दूसरे नंबर पर ही आता है। तीसरे नंबर की अगर हम बात करें तो तीसरे नंबर पे आपका आता है अमेरिका यानी कि यूनाइटेड स्टेट, यहाँ पे पॉपुलेशन थर्ड नंबर पे आती है। फिर फोर्थ नंबर पे आपका जो आता है वो है इंडोनेशिया। कौन सा है? इंडोनेशिया। फिफ्थ नंबर पे आपका कौन सा आता है? फिफ्थ नंबर पे पाकिस्तान। सिक्स्थ नंबर पे आपका ब्राजील और सेवेंथ नंबर पे आपका आता है निल्जेरिया नाइजीरिया और एट्थ नंबर पे आपका आता है बांग्लादेश और नाइन्थ नंबर पे आपका आता है रशिया और टेंथ नंबर पे आपका आता है मैक्सिको। एक बार फिर से सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन वाला कंट्री चाइना, सेकंड नंबर पे इंडिया। अगर पूछ ले भारत की स्थिति, भारत की पोजीशन जनसंख्या के अकॉर्डिंग वर्ल्ड में वर्ल्ड में विश्व में क्या है, तो सेकंड नंबर पे है। थर्ड नंबर पे आपका यूनाइटेड स्टेट यानी कि अमेरिका, फोर्थ नंबर पे आपका इंडोनेशिया, फिफ्थ नंबर पे आपका हो गया क्या बोलते हैं ये पाकिस्तान, सिक्स नंबर पे हो गया आपका ब्राज़ील, सेवेंथ नंबर पे आपका नाइजीरिया, एट्थ नंबर पे आपका क्या हो गया, एट्थ नंबर पे बांग्लादेश, नौवें नंबर पे रसिया और फिर दसवें नंबर पे एट लास्ट में मैक्सिको हो गया। इसी के साथ हमारी वीडियो समाप्त होती है और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक यार ज़रूर कर देना, क्योंकि बहुत मेहनत से मैंने ये वीडियो बनाया है और आप लोगों ने वीडियो पूरी देखी है, इसलिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का। हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और हाँ शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा, अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए, अपने रिलेटिव्स को शेयर कर दीजिए और यार सपोर्ट करो थोड़ा सा हमारे चैनल को इम्प्रूव करने में। आप लोगों से एक और रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिससे आप लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन पा सकते हैं और हमारी जो करंट अफेयर्स है पर डे उसमें पड़ती रहती है और कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ नोटिस कुछ मिल जाती है तो मैं उसमें लिंक डाल देता हूँ या फिर नोटिस ही टाइप करके डाल देता हूँ, तो आप लोग इसलिए उससे ज़रूर जुड़िएगा। धन्यवाद।